ये उन दिनों की बात है हाँ, चलो वाई जहाँ उड़ जाएगा अरे भाल मैं तो यार फोन ही नहीं उठाता जल्दी करो जल्दी करो, देर हो रही है पती देव आज आपके बाल बन जाएंगे ओके नेनाब, ये क्या कर रही हो? जी सब उटेज में मिलता है अब मुझे अपना लेकर जाना है तुम चुप रहो अरे यार चाप कर रही हो तुम तुम ये देखो, मैं आई अरे यार जल्दी करो ना यार लेट हो रहाँ, जल्दी करो बस पंड़े, दो मिनिट नेना जल्दी से फाइनल चेक अप करो हाँ कर लिया पंड़े, पंड़े, रोफ, तुने परदे लाइट सा बंद कर दिये ना लाइटे बंद कर दी, परदे भी लगा दी, फाइन बंद कर रहाँ बस ठीक है, मैं किचिन देख लेती हूँ अरे, भाई समीर, अरे जल्दी करना यार भाई, एयरपोर्ट जाने, एयरपोर्ट, तेरी छट पे हवाई जाज नि आएगा, कि आओ और चड़ जाओ बस आ रहा हूँ, पंड़ित दो-दो मिनट बुली जारे, तेरी देर से जल्दी कर थड़ा जल्दी कर नेना, जल्दी करो ना आई आई पंड़ित मुन्ना कहा है, अरे कहीं घोड़े बेच के सो रहा होगा वो चलो न, देर हो जाएगी आप चल रहा हूँ, चलो जल्दी, जल्दी पंड़ित, क्या कर रहा है, जल्दी चलाना मैं पहली पर प्लेन में बैटूंगी, फ्लाइट मिस नहीं होनी चाहिए तो थो जल्दी उठना चाहिए था न, बड़ा जोश में आ रही थी, मैं उठा दूंगी तुम्हे पंड़ित, तुना एक काम कर, हमें न आ और्टो करवा दे, इस स्पीड में चलाना देवी ये ना कार है, हवाई जाज में ओ यार, क्या हुआ मैं अपनी ब्रिल क्रीम तो लाना भूली क्या, पंडित, तु गाड़ी घुमा चल्दी नहीं, पागले क्या, सिधे चला तुम मुझे एक चीज बताओ, प्लेन बादलों से भी उपर उड़ता है न ओ, यार, अब क्या हुआ मैं अपनी जैकेट उठाना भूली क्या, पंडित, तु गाड़ी घुमा चल्दी नहीं, नहीं, तु सिधे चलाता रहे, तु चलाता रहे समीट, देखो, मेरे पास नब पांच छे शॉल्स हैं और वो बटन वाला स्वेटर भी है, तुम पहन लेना नहीं न, मैं ऊटी में, तुम्हारी शॉले ले पेटके हुणूँगा क्या पंडित, एक बात बता, प्लेन में वो एमर्जिंसी चेन होती है अरे हाँ, बहुत बड़ी वाली होती है हाँ, होती है न, अब जब तुम्हारा मन करे उतरने का, तो खीच देना तुम टांग खीच रहो ना मेरी तुम प्लेन की चेन की सकती हो भे, तुम्हारी टांग नहीं की सकता मिस्पोमिंग नेना, तुमने कैमेरा रखा था न, वो, वो जूते, ने बुल गई पंडित, तु जल्दी से गाड़ी खुमा आदे रस्ते पहुंच के भाई, अप कैसे? मैं कहा रहा हूँ न, गाड़ी खुमा चल्दी ने, पर तु सीधा-सीधा चला समीर क्या कर रहे हो, फ्लाइट चूट जाएगी हाँ यार, भावी विल्कुल ठीक बोल रही है वहाँ पे हजारों फोटोग्राफर होंगे, किसी को पकड़ के खिचवा है मुझे मेरी कैमरे से फोटोखिष्णी है पंडित, मैं कह रहा हूँ न, तु गाड़ी खुमा तु घुमा कर देख तु घुमा रहे की ने? अरु भाई यार अगर तु ने गाड़ी ने घुमाई न, तो मैं अभी इस कार से पूच जाओंगा अरु न, नहीं भाई तेरी जिद के आगे कुछ भी नहीं होता है यार, भगवान भी से ले राम से तुम न, सच्चिक, बहुत जिद्दी हो और पागल भी एक कैमरे के चकर में प्लेइन छोड़ दोगे फ्लाइट में सोती है तो होने दुप, मैं दूसरी फ्लाइट के टिकेट बुक कर दूँगा बट, कैमरे के बेना ने न, हमारी हनीमून की याद अब क्या होंगी तु पंडित, जल्दी जलाना यार अगर फ्लाइट छूटी न, तो टिकेट के पैसे न, तुछ से ही लोगे अब को लग रहा होगा कि कैसा पागल पनता ही है अरे कैमरे के लिए मैंने फ्लाइट मिस करने का रेज को ठालिया लेकिन ये उन दिनों की वाद है जनाब जब हनीमून पे बीदी बेशक साथ ना हो लेकिन कैमरा, कैमरा साथ हो न, कंपल सरी था पंडित, तू शिफ्टो, मैं गाड़ी चला रहा हूँ ओना यार, तेरे वाजी से फ्लाइट में सोगी पकड़ो, समालगी रखना ये उन दिनों की बात है जब जरा सा मसका मारने से बड़े बड़े काम हो जाया करते थे एरपोर्ट पर लेट पहुँचने पर थोड़ा सा सैट फेस और कोई बड़ा सा बहाना बनाते हुए एरपोर्ट वालों के हाथ पैर जोड़नी से बात बन जाया करती थी तभी तो उस दिन मैं और समीर चैसे तैसे एंड टाइम पर प्लेन के अंदर पहुँची गए थे यह के लिए टावल करने वाले बच्चे कभी टाइम पर क्यों नहीं पहुचते हैं सर प्लीज हाव शीट नेना एक विंडो सीट है और एक मिडल मैं तो विंडो सीट पर ही बैठूंगी नमसा आएगा नीचे देखने में यह है अब हालो यह मेरी सीट है मैं यह बैठूंगा मैं बच्चा हूँ अरे हम भी तो बच्चे हैं चलो उठो नहीं देखो अगर सीधे सीधे नहीं उठे ना तो ऐसे चूटी काटूंगी उठो कितना मसा आए ना समीर सुनो ना जू ही तो कह रही थी कि उपर से सब चोटा चोटा दिखता है ने ना फ्लाइट टेक आफ तो होने दो दीरे से नहीं बदा सकते थे अरे दीरे तो बोला मैंने तो पर उसे कैसे सुनाई दिया पहया दीरे के वाल नूरल चैसे है ना खिलाओ नूडिल्स बेल्ट बन लो सुट पर कौन बेल्ट बनते है नेना मैं सीट बेल्ट की बात कर रहा हूँ लो मैं बनतो कोई बात नहीं बच्चे ही तो है तो तुम तो बच्चे नहीं हो ना ने मतलब तुम्हें लगता है कि मैं बेवकूफ हूँ पहली बार फ्लाइट में बैठी हूँ तो मुझे तो कुछ आता जाते ही नहीं है मैं बान लूँगी अब यह प्लेन कब उड़ेगा लगता है बच्ची पहली बार वैठी है प्लेन में ने ना धीरे तो बोलो कम से कम हवा का दवाव कम होने पर यह उक्सिजन मासक अपने आप नीचे आजाएंगे कृपया दूसरों के साहेता करने से पूर अपनी साहेता करें समीर अगर ऐसा सच में हो गया कि प्लेन में हवा का दवाव कम हो जाए तो तुम क्या करोगे खुद की साहेता अब नहीं खुद की साहेता करने से पूर्व तो मेरी साहेता करोगे समझे अब हम टीक आफ के लिए तैयार हैं अब हम टीक आफ के लिए तैयार है अब हम गे तैयार है समीर हम तो अवावे हैं वाव वाव देखो सब कितना छोटा छोटा दिख रहा है तुम तुम देख रहे हो ना अब आप कुर्सी की बेटी खोल सकते हैं आज तो हवाई यात्रा करना बहुत कॉमन हो गया है लेकिन 90's में ऐसा नहीं था बाई एर तब लोग ये दो अलफाज बहुत प्राउडली बोला करते थे कि जी बाई एर आए हैं या बाई एर जा रहे हैं उस दिन मेरा भी वही हाल था अपनी पहली बाई एर को लेके मैं इतनी एकसाइट थी कि दिमाग ही चलना बंद हो गया था तबी तो उस बाई एर यात्रा में इतनी टाइट सीट बेल्ट बानने के बावजूद मैं समीर को नहीं बलकि मिड एर यहां वहां देख रही थी पागल हो तुम खुद को तकलीफ की दे रही हो तकलीफ मैं अगर तुमसी बेल्ट नहीं खुली जा रही है तुम मुझसी कहा शर्माना मुझसी तो हेल्प मांग सकती हो ना तुम लाओ मैं खुल देता हूं ओ देखो दीजी को सीट बेल्ट खोलनी भी नहीं आती हाँ यह उन दिनों की बात है जब इश्क सच्छा हुआ अरता था यह उन दिनों की बात है जब इश्क में पढ़ना अच्छा हुआ करता था रओन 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 यह प्रीत रे जानी न मानी यह रीत रे यह उन दिनों की बात है देखा कितना असान है कोई बच्चा भी कुल सकता है नेना यहाँ वहाँ क्या देख रही हो वो अरे भगवान जी यही रहते है ना बादलों में तो देख रही हूँ क्या पता दिख जाए तुम ना ज्यादा बत्तीस ही मत दिखाओ मैंनेना महाभारत और रामायन का एक-एक एपिसोड देखा हुआ है उसमें यही बताते हैं ओके जब तुम्हें भगवान जी नजर आ जाएंगे न तो मुझे बता देना मैं भी दर्शन कर लूँगा मुझे प्यास लगी है अब इधर नेना तुम यह क्या कर रही हो ऐसे नहीं बिलाते हैं अच्छा सॉरी सॉरी दी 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 दार नेना अगर नहीं आता बलाना तो मत बिलाओ ना अदू यह आज़ कि आए ऑगा इचा सॉरी दी स्चाइब टिया सॉरी वैरोर मैं इस लिडेवाबसा टीज्यो ने काृटनी था शल्यार ने हुड Force र जाएंगोर क्व सॉर। वप्ता अर्श्यट ओछिवलास लो मैं वे थे फोड़ बावने से लेखंगे दोड़क मैंने खरक रिक दोड़क तंग थे ले औरुड़क थे ले पिलेंग के कि रड़क तब दो फ्माले रखे प्रक च्टीप्र कर अज्यू एफे रखे जा। मैंने कब बूला ने मंगा दी मैंने मंगा दी जरा सोचिए आप घर पर कोई जरूरी काम कर रहे हों और कोई शरारती बच्चा बार बार डोर बेल बजाके भाग जाए तो कितना खुसा आएगा ना आपको है ना उतने ही घुसा आज मुझे आता है अपने आप पर यह सोचके कि उस दिन कैसे मैंने बार बार बेल बजाके एर होस्टिस को परिशान किया था वैसे सच बता हूं तो गुस्से के साथ साथ हसी भी आती है आखिर तब मैं थी तो एक शरारती बच्ची ही ना yeah yes ma'am uhh my husband... he doesn't want this Okay ma'am नेना तुम यह चाह कर रही हो ठीक से रखो ना क्यों अरे इसमें क्या है यह लोग वापस यूज नि करेंगे नेना बेसिक मैनेज होते है नियार आवि आस्टीम को एजी वगा सामन उठाने में है.. को अब समझी में बड़ा हसिस के बाते कर रहेती नहीं तुम्सуть मिध्य का हो रिया तुम्हें उसकी नेना वूज ने extra ने तुम्हें मुझे उसकी नहीं तुम्हारी फिकर हो रही है मैंने ठीक से ही दिया था उसने ठीक से उठाया नहीं मैंने तो सुना था इन लोगों को बहुत ट्रेनिंग प्रेनिंग मिलती है बहुत अच्छे से सिखाते हैं इस वाली नहीं ठीक से सीखा ही नहीं होगा नमस्कार थोड़ी ही देर में हमारा विमान कोयमबडूर एयरपोर्ट पेलेंट करेगा आप सबसे अनुरोध है सीट पैल्ट बांद लें कुर्सी सीधी रखें ट्राइटेवल बंद कर लें एवं खिड़की के पड़दे खुले रखें मुझे आती है मैं प्लीज आज वो दिन याद करता हूँ तो बहुत हसी आती है वैसे उस दिन ना तो मेरा समझाना गलत था और नहीं नैना का गुस्सा करना कुछ गलत था तो शायद हम दोनों का तरीका छोड़ो पेशरम अरे अब शादी हो चुके अब शार्म की क्या बात पच्चा बेठा है बास में हमारी भी होंगे ना क्या जू़ो क्योए